नमस्कार दोस्तों, मैं Vijay Kasana DIGITAL FREE SHIKSHA के YouTube चैनल पर ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आया हूं। साथियों, आपका स्वागत करता हूं इस वीडियो में, जहां पर साथियों बड़ी अपडेट है HSSC भर्ती की। जी हां साथियों, अभी अभी एक नया नोटिस जारी किया गया HSSC की तरफ से, जिसमें हम भूचाल आ गया कह सकते हैं, क्योंकि साथियों इस नोटिस को अगर आप भी देखोगे तो हैरान रह जाओगे। अब कहाँ तक ये कैंडिडेट फर्जी पाए गए हैं या फर्जी हैं या नहीं हैं, इसकी कंफर्मेशन तो बाद में होगी, लेकिन जो प्रोसेस अपनाया गया है HSSC की तरफ से वो बहुत ही शानदार प्रोसेस है साथियों। चलिए अब नोटिस को देख लेते हैं। उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ये नोटिस देख सकते हैं साथियों, अभी अभी HSSC की साइट पर आया है। Notice to the candidate for verification of the biometric and facial data for the post of sub inspector male and female. जी हाँ साथियों, एसआई मेल और फीमेल भर्ती की जो बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन और फेशियल डाटा वेरिफिकेशन के लिए नोटिस जारी किया गया है और किन कैंडिडेटों के लिए जारी किया गया है ये भी साथियों इस नोटिस में ज़रूर पढ़िए, क्योंकि 3 मार्च को एक बार एसआई भर्ती वाले मेल और फीमेल कैंडिडेटों का ये बायोमेट्रिक और फेशियल डाटा वेरिफिकेशन हो चुका है साथियों। अब दोबारा क्यों बुलाया गया है ये भी देखिए। It is for the information to the all concerned commission is giving last opportunity, यानी कि कमीशन की तरफ से लास्ट मौका दिया जा रहा है इन कैंडिडेटों को। अगर कोई कैंडिडेट एब्सेंट रह गया है ऑन प्री ज्वाइनिंग डेट, यानी कि जो प्री ज्वाइनिंग डेट थी 3 मार्च को, उसमें कोई कैंडिडेट एब्सेंट रह गया है या फिर बायोमेट्रिक और फेशियल वेरिफिकेशन किसी कैंडिडेट का फेल रहा है, तो वो कैंडिडेट 14 मार्च को 10 बजे कमीशन ऑफिस में अपना बायोमेट्रिक और फेशियल डाटा है वो मैच करवा सकते हैं। तो साथियों लास्ट मौका दिया गया है। अब हम बात करते हैं, क्योंकि 465 ही पोस्ट हैं एसआई में साथियों, ज़्यादा पोस्टों में अगर इतने कैंडिडेट निकले तो भी एक अलग बात है, लेकिन सिर्फ 465 ही कैंडिडेट हैं और ज्वाइनिंग के समय इन कैंडिडेटों को बुलाया गया है। ऐसा भी नहीं है कि भाई पहले का प्रोसेस है कैंडिडेट एब्सेंट रह जाए। ज्वाइनिंग के समय कितने कैंडिडेट साथियों अब ये कुछ एब्सेंट भी रहे हैं और किसी का जो बायोमेट्रिक और फेशियल डाटा है वो अब मैच भी नहीं हो पाया है। तो ये टोटल साथियों 58 कैंडिडेट इस लिस्ट में दिए गए हैं। 58 कैंडिडेटों के रोल नंबर इस लिस्ट में जारी किए गए हैं। इनका या तो बायोमेट्रिक या फेशियल जो डाटा मैच है वो नहीं हो पाया है, या फिर ये candidate joining pre joining date के समय एब्सेंट रहे हैं। और साथियों ये बड़ी हैरान करने वाली बात है, क्योंकि ऐसा ही एक इतना बड़ा पद है, इतनी बड़ी पोस्ट के ऊपर अगर कैंडिडेट एब्सेंट रह रहा है ज्वाइनिंग के समय, तो उसके पीछे बहुत ही कारण हो सकते हैं।
या फिर अगर उस कैंडिडेट का बायोमेट्रिक या फेशियल डाटा अगर सही मैच नहीं हो रहा है तो इसके पीछे भी कोई कारण हो सकता है। हाँ, अगर किसी का वास्तव में कोई कारणवश यानी कि टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण अगर मैच नहीं हो रहा है तो एचएसएससी इसी के कारण एक और मौका दे रही है। इन सभी कैंडिडेटों को अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी लेके जाने हैं, एक सेट सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी का भी लेके जाना है और डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म भी लेके जाना है साथियों, और एक आईडी प्रूफ भी लेके जाना है। एचएसएससी ऑफिस में अभी अभी ये बड़ी खबर आई है साथियों, और हमने थंबनेल पर ये इसलिए लिखा है कि मौज कर दी चेयरमैन साहब, क्योंकि चेयरमैन साहब का ये बड़ा फैसला था कि ज्वाइनिंग के समय भी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन और फेशियल डाटा वेरिफिकेशन है वो करवाई जाए, जिससे कि फर्जी कैंडिडेट सेलेक्ट ना हो। तो साथियों ये अच्छी बात है कि किसी भी कारणवश कोई फर्जी कैंडिडेट सेलेक्ट ना हो जाए, क्योंकि वो एक निर्दोष व्यक्ति का हक मारता है अगर फर्जी कैंडिडेट सेलेक्ट होता है तो। हम ये चाहते हैं कि प्रक्रिया अच्छी रहे, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है वो कैंडिडेट यानी कि योग्य कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट होना चाहिए। तो ये अच्छा अपडेट है, शानदार अपडेट हम एचएसएससी का कह सकते हैं, जो ये प्रोसेस किया जा रहा है बायोमेट्रिक और फेशियल डाटा का ज्वाइनिंग के समय। तो ये शानदार प्रक्रिया साथियों। ऐसे ही अपडेट अगर आपको सबसे पहले रेगुलर चाहिए तो आप चैनल के साथ बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो साथियों वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपका शेयर ही मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए प्रोत्साहित करता है। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।